गोबिनपुर के पास नेशनल हाईवे 30 पर शिफ्टर बुलेरो और बाईक की भिढ़न में दो यूवकों की मोथ हो गई हासे में वन विभाग के रेंजर और उनका चाला घायल हुआ है जिनने इलाज के लिए जिलाज पताल ले जाया गया जानकाई के मुताबिक काकेर की ओर से शिफ्टर और बाईक माकडी की ओर चा रही थी दूसरी ओर से बुलेरो आ रही थी तबी शिफ्टर के सामने अचालक एक मवेशी आ गया जिसे बचाने के लिए शिफ्टर चालक ने गाड़ी विप्रीद दिशा में मोड़ दी उसी दुराँ शिफ्टर से बुलेरो और बाइक की बेढ़न्त हो गई शिफ्टर को ओवर्टेक करने का प्रयास कर रहे बाइक सवार उसकी चपेट में आ गए और दोनों की घटाय स्तल पर दर्दनाक मोथ हो गई वही सामने से आ रही वन विभाग की बुलेरो के चालक ने शिफ्टर को अपनी और आता देख गाड़ी दूसरी और मोरनी चाही लेकिन बुलेरो शिफ्टर की साई से टकड़ा गई जिसके बाद उसमें सवार वन विभाग के रेंजर अशोक सोनवानी और उनके चालक घयल हो गए उन्हें इलाज के लिए जिलाज पदाल भीजा गया है नहीं शिफ्टर के चालक को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है आपर की एक गाय को बचाने के लिए टिपर वाला ने रांग साइड में ये किया तो उसको देख करके बुलेरो जो है वो भी रांग साइड न गया है और जो बाइक वाला है वो ओवर टेक कर रहा था वो शिफ्टर के चपेट में आ रहे है तो दोनों को हस्पिटल पहुंचाए है